बहुत समय पहले की बात है। अचानक लोगों का ध्यान उनकी तरफ खींचा चला आता और धीरे धीरे उनके चारों तरफ एक बड़ी भीड एकठा हो जाती। भूल कर बस हसने लग जाते. धीरे धीरे चाइना के लोग उने बहुत प्यार करने लगे और वह पूरे चाइना में फेमस होती हुथी गई. लाफिंग मोम के नाम से चाइना के लोग उन्हें बहुत प्यार करते, उनका सम्मान करते इस से पहले और उनके बाद भी कभी किसी ने इस तरह से प्रचार नहीं किया कि जीवन केवल एक हंसी होना चाहिए और कुछ नहीं वे विशेश रूप से किसी पर नहीं हंसते थे वह बस हंसते थे जैसे कि उन्होंने ब्रह्मांड मजाक को समझ लिया हो जैसे कि उन्होंने ईश्वर के मजाक को समझ लिया हो और उन्होंने एक शब्द का उपयोग किये बिना पूरे चाइना में इतना आनंद पहलाया जितना आज से पहले किसी ने ना पहलाया था लोग उनका नाम पूछते लेकिन वे बस हंस दे तो यह उनका नाम बन गया तीन हसते हुए भिखशु लाफिंग मॉम्स पूरे चाइना में घूम घूम कर लोगों को हसाते हुए समय के साथ वे तीनों बूरे हो गए और एक रात जब वे एक गाव में ठहरे हुए थे उन तीनों में से एक भिखशु की मौत हो गई पूरा गाव स्तब्ध रह गया पूरा गाव बहुत ज्यादा उम्मीद कर रहा था क्योंकि उन्हें लगता था कि जब उनमें से वन की मृत्यू हो गई होगी तो बाकी दो जरूर रोएंगे यह देखने लायक होगा क्योंकि किसी ने भी कभी इन लोगों को रोते हुए नहीं देखा था जब सुबह होई तो पूरा गाव एकटा हुआ लेकिन दोनों भिक्षू तीसरे की लाश के पास खड़े जोर जोर से हंस रहे थे ऐसी हंसी जैसी उन्होंने आज से पहले कभी न होई हुए गाव के कुछ बड़े बुजर्गों ने उन्हें समझाने की कोशिश की कि यह आपका साथ ही था और इसकी मृत्यू पर आपको हंसना नहीं चाहिए तब उस दिन पहली बार उन भिक्षू ने लोगों से बात की और कहा हम हंस रहे हैं क्यूंकि यह आद Reynolds जीत गया है हम हमेशा सोचते थे कि पहले कौन मरेगा लेकिन इस आदमी ने पहले मर कर हमें हरा दे हम अपनी हारव जीत पर हंस रहे हूं, इसके अलावा यह कई वर्षों तक हमारे साथ रहे हम एक साथ हंसे, हमने एक दूसरे की मौजूदगी, उपस्थिती का आनंद लिया, उसे अंतिम विदाई देने का इस से बेहतर तरीका और क्या हो सकता है? हम केवल हंस सकते हैं, लेकिन पूरा गाव उदास था. जब मृत भिक्षू के शरीर को अंतिम संसकार के लिए चिता पर लिटाया गया, तो सारे गाव वालों को एहसास हुआ कि शेश दो भिक्षू केवल मजाक नहीं कर रहे थे. वह तीसरा जो मृत था, वह भी हंस रहा था. चीन में यह प्रथा थी कि जब एक इंसान की मृत्यू हो जाती थी, तो उसके पुराने कपड़े उतार कर, उसे नहला धुला कर, उसे नए कपड़े पहना दिये जाते थे. लेकिन मरने से पहले, उस भिक्षू ने अपने साथियों से अपने कपड़े न बदलने के लिए क कहा था. तीसरे भिक्षू ने कहा था, मुझे सनान मत करवाना, क्योंकि मैं कभी अशुद्ध हुआ ही नहीं. मेरे जीवन में इतनी हंसी आई कि कोई अशुद्धता जमा ही नहीं हो सकती थी. मैंने कोई धूल जमा नहीं की है. हंसी हमेशा युवा और ताजा होती है, इसल लगने के बाद फट कर आसमान में रंग बिरंगे कदमों में फैल गया. और यह देखकर एक बार पूरा गाम जोर जोर से हंसने लगा. इस तरह से वह तीसरा मौत मरने के बाद भी सारे गाम वालों को हंसा गया. और यह देखकर शेश दोनों भिक्षू ने कहा, चालाक आद पाद आद बाद के लोगना में वाम जोर।